जैसे ही कुछ समय खुशहाली से भरा निकलता है, लोग पैसा कमाते हैं, वहीं पे कोई ऐसी न्यूज आ जाती है जो लोगों को डरा देती है। एक ऐसी दहशत भरी न्यूज, जी हाँ दहशत भरी, आपको लग रहा होगा शायद क्राइम पेट्रोल की किसी न्यूज को आज पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं, बट आप सावधान रहिए, चौकन्ने रहिए, क्योंकि यहाँ पे फिर से एक बम फूटने वाला है। बम फूटने का असर होगा या नहीं होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, बट यहाँ पे जिस बम की बात कर रहे हैं उसके बारे में आपने थंबनेल पे जरूर देख लिया होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं hindenburg research की। ये ऐसी रिसर्च फर्म है जो यूएस बेस्ड है और कंपनीज में शॉर्ट सेल करके पोजीशन बनाती है, बहुत सारा पैसा बनाती है। पिछली बार इन्होंने करोड़ों डॉलर छाप दिए थे अदानी की न्यूज लेके आके। यहाँ पे हम किसके बारे में बात करें, कौन से स्टॉक्स हो सकते हैं, कौन सी कंपनी हो सकती है, ये कहना बड़ा मुश्किल है। बट हाँ, ये न्यूज ऑल ओवर है, बिल्कुल ऑल ओवर। हिंदुस्तान टाइम्स की न्यूज है, इकोनॉमिक टाइम्स की न्यूज है, हर जगह कह रहे हैं who after Adani, Hindenburg research से समथिंग बिग सून इंडिया। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या आप जितने भी निवेशक हैं, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में? मुझे जरूर जानना है कि ऐसा कौन सा ग्रुप हो सकता है। क्या वो अंबानी की बात कर रहे हैं, क्या वो टाटा ग्रुप की बात कर रहे हैं, या वेदांता की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, आपको क्या लग रहा है? क्योंकि ये सिर्फ एक भविष्यवाणी करने वाली बात हो जाएगी अगर मैं कहूं इस बार टाटा का नंबर आने वाला है। क्यों नंबर आने वाला है? एक यूएस बेस्ड रिसर्च कंपनी जो शॉर्ट सेल करके पैसा कमाती है, रिसर्च रिपोर्ट क्या इतनी इंपॉर्टेंस रखती है, आपको सोचना होगा। दूसरी चीज, आपने अडानी की जो क्रैश हुआ था, अडानी के शेयर्स में जो क्रैश हुआ, उससे क्या सीख लिया आपने? आपको समझ में आना चाहिए कि जितना भी बड़ा क्रैश हुआ था उससे ज्यादा शेयर्स के भाव आज वापस आ चुके कहीं हद तक। लोगों ने, जिन लोगों ने बॉटम पे माल उठाया Adani Group के शेयर्स का, उन्होंने बहुत पैसे बनाए होंगे, हंड्रेड परसेंट बनाए होंगे। आपने बनाए थे तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा कि आपने Adani Group के कौन से शेयर्स में पैसे बनाए थे। Adani Group में मैं हमेशा से कहता रहा हूं कि अदानी ग्रीन हो, अदानी पोर्ट्स हो, अदानी पावर हो, इनकी वैल्यूएशंस बहुत अच्छी हैं। ये आने वाला फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है। अदानी मुकेश अंबानी के साथ अगर देखा जाए तो ये दोनों देश के पहले और दूसरे रहते हैं, कभी वो पहले पे पहुंच जाते हैं, कभी वो दूसरे पे पहुंच जाते हैं। तो ये वो दो बड़े घराने हैं जो हमारे देश का सारा कारोबार करने में व्यस्त है, ऑलमोस्ट सारा। ग्रीन हाइड्रोजन की बात हो, सोलर की बात हो, और पोर्ट की बात हो, पावर की बात हो, सब कुछ ये लोग कर रहे हैं। रिटेल की बात हो, सब कुछ ये लोग कर रहे हैं। बड़े घराने हैं, बड़ा पैसा है, बड़ा बिजनेस करने में लगे हैं। गूगल के साथ पार्टनरशिप हो, व्हाट्सएप इंडिया में लॉन्च करना हो या कुछ भी हो, ये सब चीजें यही बड़े घराने कर रहे हैं। तो hindenburg इस बार किसकी बातें कर रहे हैं समझ से परे है, बट हमें इसमें करना क्या चाहिए? सबसे पहले आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना है ताकि कोई भी कंटेंट आपसे मिस ना हो, क्योंकि ये जो डिस्कशन हम यहाँ करते हैं बहुत दिल से करते हैं और किसी भी ऐसी मैलिफाइड इंटेंशन से वीडियोस नहीं बनाई जाती हैं जिससे आपका कोई नुकसान हो। क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं स्टॉक्स का, और स्टॉक्स ऐसे ऐसे होते हैं जो पेनी स्टॉक्स भी होते हैं जिनकी न्यूज मार्केट में बहुत चल रही होती है, या वो जो आपके पास आते हैं किसी न्यूज के फॉर्म में, हम उन सब स्टॉक्स का क्रिटिकल चीरफाड़ करने की कोशिश करते हैं। आपको समझ में आना चाहिए, खुद डिसीजन लेना है कि उसमें निवेश करना है या नहीं करना।
कैसे स्टॉक्स को फाइंड आउट करना है, कैसे स्टॉक्स लेने हैं, कहाँ लेने हैं, कितना लेना है, कैसे वेल्थ क्रिएट करनी है, एफ एंड ओ में कैसे ट्रेड करना है, इन सब के लिए मैंने दिल्ली की क्लास लॉन्च की है, जिसका लिंक हमारे सिर्फ Telegram Channel पे आपको मिलेगा। आप देखिए, और एकमात्र Telegram Channel है जिसमें धीरे धीरे आप इंटरेस्ट ले रहे हैं, आठ हज़ार छह सौ लोग हो गए, बट यहाँ पे एक सिंगल भी ऐसी न्यूज नहीं है जहां पे आपको बताया जाए दो के चार पैसे आपके हो जाएंगे, पचास हजार दीजिए चौबीस घंटे में एक लाख लेके जाइए। हम ऐसा कुछ नहीं करते, कोई बकवास नहीं करते। तो यहाँ पे आप पिंड मैसेज पे जाएंगे, दिल्ली क्लास चौबीस पच्चीस तारीख की है, पहले तीस मेंबर्स को पांच हजार का डिस्काउंट मिलने वाला है। ये बत्तीस हजार फीस है, कहाँ पेमेंट करनी है सब कुछ यहाँ लिखा है, कहाँ स्क्रीनशॉट भेजना है यहाँ लिखा है, यहीं से ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन उठाइए आप। बात करते हैं कि अगर मार्केट क्रैश होती है, hindenburg कहता है भैया ये फला कंपनी बेकार है, ये फला मैनेजमेंट बेकार है, तो आपको करना क्या है। मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था कि क्या बाजार गिरने वाला है, आपको समझ में आना चाहिए कि यहां पे मैंने लिखा था बॉटम कहां बनेगा शेयर बाजार की सबसे बड़ी भविष्यवाणी। इस वीडियो को जाके जरूर देखा, तेरह हजार लोगों ने देखा है। स्टॉक्स के ऊपर व्यूज आती है, अच्छे खासे लोग देखते हैं, मार्केट के ऊपर न्यूज आती है, कम लोग देखते हैं। तेईस मिनट का वीडियो है, तेईस मिनट आपकी लाइफ चेंज कर सकते हैं, ध्यान से जरूर देखना। यहां पे मैं फिर से कहता हूं कि बाजार जिस टेरिटरी में चल रहा है, तेईस हजार चार सौ साठ के ऊपर निफ्टी चलती है तो हम वापस पच्चीस हजार को भी टच कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अगला जो फॉल है पच्चीस हजार से आने की कोशिश करें और वहां से अगर बीस परसेंट की फॉल भी आती है तो निफ्टी में पांच हजार पॉइंट्स की करेक्शन हो सकती है। बीस हजार के आसपास जाके निफ्टी रुक सकती है, रुक सकती है, रुकेगी या नहीं हमें क्या मालूम, हम सब फेल हो सकते हैं। हमेशा से कहता हूं थाली का बैंगन बनिए, बाजार जिस डायरेक्शन में है उस तरफ जाइए। अगर बाजार तेज है तो आप मंदी क्यों खेल रहे हैं, बाजार मंदा है तो आप तेजी क्यों खेल रहे हैं। अगर लॉस नहीं बुक करना आता तो बाजार में रहने का कोई औचित्य नहीं है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। hindenburg के फेज वन में जहां अडानी को उन्होंने टारगेट किया था, सेकंड ग्रुप में, सेकंड स्टेज में अगर किसी को टारगेट करते हैं, उनके शेयर्स क्रैश करते हैं, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अभी से थोड़ा सा माल हल्का करना शुरू कीजिए। अगर आपको लगता है इसकी वजह से क्रैश होगा, आप कैश में बैठना शुरू कीजिए। जो पोर्टफोलियो में प्रॉफिट्स आ रहे हैं उनको पार्शियली एटलीस्ट बुक करना स्टार्ट कीजिए। ये कभी मत सोचिए कि दो हज़ार तेईस में बहुत सारे शेयर थ्री एक्स हो गए, फाइव एक्स हो गए, टेन एक्स हो गए, मैं भी तीन गुना दस गुना करके बाजार से निकलूंगा। अच्छे अच्छे निवेशकों का जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट होता है वो कंपाउंडिंग बेसिस पे साल का अट्ठारह परसेंट, बीस परसेंट, बाईस परसेंट होता है। कोई भी ये बात नहीं करता कि हम तीन सौ तीन हजार परसेंट में पैसा बनाएंगे। वॉरेन बफेट आज वॉरेन बफेट है, कुछ शेयर्स उनके चले हैं जिससे कंपाउंडिंग रिटर्न उनकी बीस बाईस परसेंट के आसपास में है। उन्होंने हाल फिलहाल एप्पल में उन्होंने फिफ्टी परसेंट पोजीशन बुक कर ली है। तो ये अलार्मिंग है क्योंकि यूएस मार्केट थोड़ी सी कंसर्न अब दिखाई दे रही है। यूएस की जो इकोनॉमी है वो थोड़ी चिंता का विषय बनी हुई है, पर भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो ग्रोइंग है, बहुत स्पीड से ग्रोइंग कर रही है। जब तक वर्ल्ड वॉर ना हो जाए, वर्ल्ड वॉर में इंडिया फुल्ली पार्टिसिपेट ना करे, हम उतना बड़ा क्रैश नहीं झेलेंगे। किसी भी वजह से अगर क्रैश आता है तो Indian economy, Indian stock market is the best to invest. यहां पे आपको चुनिंदा शेयर्स को चूज करना है। तो अगर पार्ट टू hindenburg का होता है तो आपको कैश में बैठे रहना है। कुछ कैश आपके पास जरूर होना चाहिए क्योंकि जिस भी कंपनी के शेयर क्रैश करेंगे, क्रैश करेंगे भी या नहीं करेंगे मुझे इस पे भी डाउट है, क्योंकि जैसा सेबी ने और भारत सरकार ने hindenburg को नोटिस भेजा है वो तिलमिला गए थे। उन्होंने कहा भाई कोटक का नाम तो आपने उछाला ही नहीं, कोटक इसमें इन्वॉल्व था, जो हमने पैसा बनाया वो उसमें कोटक ने फंड किया था, तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। कोटक के शेयर्स भी वापस ऊपर आ गए। तो यहाँ पे क्या हम इस बार वाकई hindenburg की रिसर्च रिपोर्ट को सीरियस लेने वाले हैं, मुझे इस पे डाउट है। बट अगर कुछ लोगों ने पैनिक में माल बेचा भी और जिस शेयर का नाम आया, जिस कंपनी का नाम, जिस ग्रुप का नाम आया, अगर उसके शेयर धराशायी होते भी हैं, जैसे अडानी केसेस में 80 परसेंट की भविष्यवाणी थी, 80 परसेंट शेयर टैंक कर गए थे, उसके बाद सब वापस जूम हुए जिन्होंने वहां पे माल उठाया, अडानी पे भरोसा रखते हुए, अडानी की ग्रुप कंपनी से भरोसा रखते हुए, माय गॉड क्या पैसा बनाया लोगों ने, क्या पैसा बनाया है ना। तो यहाँ पे आपको कैश अवेलेबल रखना है, ऐसा ना हो कि आपके सामने से मौका दस्तक दे रहा हो और आप सोचते रहें कि कोई टिप आएगी तो लूंगा। टिप क्यों आएगी? खुद सीखिए, चार्ट स्टडी करना सीखिए, बाजार में बॉटम कहां बनते हैं उसको देखिए। बॉटम बनेगा या नहीं बनेगा ये नहीं पता, पर बॉटम बन रहा है ये एंटिसिपेशन हो सकती है, ये एक स्टडी का पार्ट हो सकता है और बॉटम के आसपास एक छोटा सा स्टॉप लॉस आपको बहुत अच्छा रिवॉर्ड दे सकता है। तो ऐसी स्थिति में आपको करना क्या है, रिसर्च रिपोर्ट आएगी, क्या बोलेंगे क्या नहीं बोलेंगे, इसके ऊपर ना आज ही परेशान मत होइए, पेट में दर्द मत कीजिए, कल से जाके माल ठोकना मत स्टार्ट कीजिए, कल से माल बेचना स्टार्ट मत कीजिए। हम हिंदुस्तान में भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से है। दिग्गजों का, विशेषज्ञों का यह भी कहना है, ये मानना है बड़े लोगों का, इकोनॉमिस्ट का, कि 2030 तक आप एक अलग भारत देखेंगे। 2040 तक जाते आते हमारी अर्थव्यवस्था कहीं ज्यादा मल्टीप्लाई ऑलरेडी कर चुकी होगी। इन सब चीजों में हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनीज है वो ग्रो करेंगी, पावर की कंपनीज है ग्रो करेंगी, टेलीकॉम ग्रो करेगा, एफएमसीजी तो ग्रो कर ही रहा है, वो कंपाउंडिंग रेट पे ग्रो करता ही रहेगा। तो यहाँ पे डरना नहीं है, घबराना नहीं है। एक चीज जिंदगी में ध्यान में रखिएगा, लिख लीजिए कहीं पे, चाहे आप टर्मिनल पे ऊपर में जहां सिस्टम पे ट्रेडिंग करते हैं वहां पे एक चिट बना के ना लिख लीजिए, चिपका दीजिए कि every crash and corrections are just an opportunity, beautiful opportunity to buy the stocks which you are not able to buy earlier, जो आप पहले नहीं खरीद पाए, आपको खरीदने का शायद मौका मिलने वाला है। तो मैंने आपसे हाथ जोड़ के विनती है, hindenburg इतना बड़ा नहीं हुआ है कि भारत की अर्थव्यवस्था को की नींव हिला दे। hindenburg research इतनी भी बड़ी नहीं हुई है कि वो यहाँ पे आपको पैनिक में लेके आ जाए। आपको पॉजिटिव रहना है, मौके की तलाश में रहना है। आपके स्टॉक्स देखिए आज भी 40% गिरते हैं, वापस चले जाते हैं। 40% की करेक्शन आज से अगर 5-6 साल पहले, 8 साल पहले की बात करें तो ऐसी करेक्शन होती थी जिसमें देख के लोग दहशत में आ जाते थे और वो करेक्शन सालों साल चलती थी। वो डिप्रेशन बाजार का कई साल तक चलता रहा, उसके बाद आपके भाव भी नहीं आते थे। पर आज की डेट में जो करेक्शन होती हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स डीआईआईज इतने स्ट्रांग हैं, म्यूचुअल फंड्स की एसआईपी इतनी स्ट्रांग है और एफआईज आपको बताया था, एफआईज और एफआई हमारे देश के दरवाजे पे दस्तक दे रहे हैं। अभी तो असली पैसा बाजार में आया नहीं है, मैं आपको बता दूं। जिस दिन वो पैसे का फ्लो आपने देखना शुरू किया, आपको अंदाजा भी नहीं है कि भारत का सेंसेक्स कहां जा सकता है, निफ्टी कहां जा सकती है, स्टॉक्स कहां से कहां जा सकते हैं। क्योंकि अगर एकमात्र कंट्री देखें पूरे वर्ल्ड में जो ऑप्टिमिस्टिक है, जो ग्रोथ ओरिएंटेड है, जो ग्रोथ के पार्ट पे है, वो हमारी अर्थव्यवस्था है, हमारा देश भारत है। तो भारत में भरोसा रखिए, Hindenburg के किसी ऐसे चुटकुले से परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये चुटकुले आएंगे, इन चुटकुलों की वजह से बहुत सारे पैनिक सेलर्स पैनिक सेलिंग भी कर देंगे, भाव टूट भी जाएंगे। पर अगर आपके पास में पैसा है, मनी मैनेजमेंट आप करना जानते हो, डिसिप्लिन से बाजार में रह सकते हो, तो मार्केट से ब्यूटीफुल और बेटर बिजनेस हो ही नहीं सकता। उम्मीद करता हूं कि ये बातें कुछ आपको मोटिवेट कर पाएंगी और शायद कुछ इंसाइट मिली होगी कि करना क्या है। Make your plan, then trade your plan. Thank you so much for watching this video. Do not panic at all. Take care, bye bye, जय हिंद।